Hello friends welcome back my YouTube channel MS में जहाँ अपलोड करता हूँ Bsc मैथमेटिक्स एंड फिजिक्स से रिलेटेड वीडियो लेक्चर्स इस वीडियो में बात करने वाला हम यहाँ पे कंप्यूटर ओरिएंटेड numerical Analysis के बारे में। तो CONA के इस टॉपिक में हम बात करने वाले हैं यहाँ पे पूरा प्रोग्राम यहाँ पे डिस्कस करेंगे और वो प्रोग्राम हमारा solution of ordinary differential equation by Euler's method. तो जो Euler's मेथड है उसके द्वारा हम कैसे ऑर्डिनरी सॉल्यूशन करते हैं ऑर्डिनरी Differential equation का, वो हम यहाँ पे देखेंगे। और एक एग्जाम्पल हमने लिया है यहाँ पे d y by d x is equals to d x into y, ये इनिशियल वैल्यू है इसकी। यहाँ पे ये जो होता है that is x one is equals to zero और वाई वन जो है वो यहाँ पे हमने ले रखा है वन। इसके लिए स्टेप साइज जो है वो 0.1 है। यहाँ पे एक्स एफ का वैल्यू यानी कि टॉलरेंस जो ले रखा है वो बेसिकली 1.5 का हमने ले रखा है। अब ये इसका प्रोग्राम है। यहाँ आने से पहले मैं आपको थोड़ा इसका मेथड समझाता हूँ कि यूलर मेथड होता क्या है। Euler's मेथड के अंदर क्या होता है, it is the one of the simplest method, oldest method होता है numerical Analysis में ऑर्डिनरी Differential equation को सॉल्व करने के लिए। ये अगर आपके पास में कोई Differential equation dy by dx है तो यहाँ पे x is equals to x one and y is equals to y one, these are the initial approximation, यानी कि IVPs आपको अगर ये गिवन है तो यहाँ पे जो जनरल फार्मूला होता है वो क्या होता है, y n plus one is equals to y n plus h into ये होता है f of x n and y n, यानी कि ये इसका फार्मूला हो गया। फार्मूला बेसिकली यहाँ पे n टर्म्स के लिए इन जनरल में है। यहाँ पे हम n जो है वो बेसिकली इटरेशंस होते हैं, तो प्रोग्राम में हम इस, इस इटरेशन को i से रिप्रेजेंट करेंगे। H यहाँ पे स्टेप साइज होता है, जिस स्टेप साइज में आप यहाँ पे x की वैल्यू पुट करें, जैसे x is equals to x one plus h हो जाएगा, ये x zero हो जाएगा। फिर x2 अगर x1 अगर आपको फाइंड, सॉरी x2 अगर आपको फाइंड करना होगा तो वो यहाँ से, सॉरी ये x2 हो जाएगा, वो x2 प्लस h हो जाएगा, ठीक है, ये x3 हो जाएगा बेसिकली, क्योंकि x1 तो आपके पास में है। फिर यहाँ पर अगर आपको x4 फाइंड करना है तो वो हो जाएगा x3 प्लस ये हो जाएगा s। तो basically this is the step size, ये स्टेप साइज होता है और अगर आप डिफरेंट डिफरेंट इटरेशंस में उस वैल्यूज को यहाँ पे पुट करते हैं तो ये इसका पूरा मेथड होता है मैथमेटिकल। अब हम यहाँ पे इसका प्रोग्रामिंग देखेंगे कैसा इसका प्रोग्राम होता है। चलो एक बार मैं आपको प्रोग्राम यहाँ से समझा देता हूँ। बेसिकली ये इसका प्रोग्राम है। आपको क्या करना है, सबसे पहले यहाँ पे स्टैंडर्ड जो आ, इसके लाइक हेडर फाइल के जो यहाँ पे डिक्लेरेशंस होते हैं स्टैंडर्ड, वो आप यहाँ पे पुट लिखेंगे। तो पहला जो कोड होता है मैं आपको बता देता हूँ किस लिए होता है। यहाँ पे हम दो डिस्कस करने वाले हैं, एक हम यहाँ पे Runge Kutta second order and Euler method जो दोनों डिस्कस करेंगे, ठीक है। S T D I O dot H का मतलब हो जाएगा स्टैंडर्ड इनपुट आउटपुट, जो हेडर फाइल यहाँ पे हम दे रहे हैं। कोनियो यानी कि basically C O N I O N का मतलब हो जाएगा इसका कि यहाँ पे जो हम यहाँ पे इनपुट आउटपुट दे रहे हैं for different codes basically C L R S C R get C H ये डिफरेंट टाइप के हम कोड इसमें यूज़ करते हैं, उसका हम यहाँ पे यहाँ पे यूज़ करेंगे। तो उसके लिए आपको यहाँ पे क्या करना पड़ेगा, इस वाले का यूज़ करना पड़ेगा। अब बात आती है यहाँ पे इंक्लूड मैथ मैथ वाले जो कोड्स हैं, उनके लिए हम यहाँ पे यूज़ करेंगे। उसके बाद में आपको फ्लोट्स में, यानी कि एक होता है इंटीजर जिसको हम आईएनटी कहते हैं। इंटीजर्स के अंदर वैल्यू जैसे वन माइनस वन ज़ीरो ऐसी तो ना लाइक आप कह सकते हैं कि पॉइंट्स में यहाँ पे वैल्यू नहीं होती। फ्लोट में आपको पॉइंट्स में वैल्यू चाहिए, इसलिए आप यहाँ पे फ्लोट लगाते हैं। फ्लोट के बाद में फ़ंक्शन लगाते हैं। फ्लोट एक्स एंड वाई यहाँ पे दो आपके पास में वेरिएबल्स हैं। तो एक्स को भी फ्लोट करना है वाई को भी फ्लोट करना है। फिर यहाँ पे रिटर्न यानी कि बेसिकली जो आपका Differential equation है यहाँ पे, जैसे यहाँ पे ये Differential equation है, इसका फ़ंक्शन क्या है? एक्स इंटू वाई तो आप क्या करेंगे यहाँ पे, इसको रिटर्न में लिखेंगे, यानी कि आपका जो बेसिकली Differential equation होगा वो यहाँ लिखा जाएगा। अब मान लो मैं यहाँ पे कहता हूँ कि x square plus y square हो जाता तो हम यहाँ क्या करते हैं रिटर्न लिखते तो ये होता है यहाँ पे रिटर्न रिटर्न यहाँ पे क्या होता है पीओडब्ल्यू ठीक है रिटर्न ये ऐसा ब्रैकेट लगाते हैं और यहाँ लिखते पीओडब्ल्यू पावर आ गया तो पावर कैसे लिखेंगे, फिर लिखते एक्स कॉमा टू फिर यहाँ पे ये आ जाता प्लस फिर अगेन क्या लिखते पावर में पीओडब्ल्यू और यहाँ पे आ जाता वाई कॉमा टू तो ये Differential equation का इनपुट हो जाता जब यहाँ पे आपको Differential equation सॉल्यूशन ये differential equation d y by d x is equals to ये दे रखा होता। नाउ आगे आता है इंटीजर इटरेशन वन से हमको स्टार्ट करना है, ये iteration i is equals to integer iteration one हो जाएगा। फ्लोट किसको किसको करना है? X one y one x f h x and y ये सारे आपके पास में फ़ंक्शंस हैं, इनको हम एक एक करके डिफाइन करेंगे। तो C L R S C R का मतलब हो जाएगा, जो आप स्क्रीन पे पहले से जो जो प्रोसेस हो रहा है उसको ये हटा देगा, सिर्फ़ अपने अपने आउटपुट को देगा। फिर यहाँ पे सबसे पहले प्रिंट क्या करना है? Enter the value of x one y one ये आपको क्या करना है? एक्स वन और वाई वन की वैल्यू को एंटर करना है एंड देन उसके बाद में स्कैन करना है। एक्स वन जो है वो कैसा होता है? फ्लोट टाइप का, इसलिए यहाँ पर हम परसेंट एफ़ का यूज़ करेंगे। अगर ये इंटीजर टाइप का होता तो हम परसेंट डी यूज़ करते हैं, लेकिन परसेंट डी इसमें नहीं होता क्योंकि यहाँ पे पॉइंट्स वाली वैल्यू जनरली आपको मिलेगी। तो आप क्या करेंगे यहाँ पे स्कैन एफ़ में देखो इन्वर्टेड कॉमा के अंदर लिखा जाता है, जो आप यहाँ पे फ्लोट्स की जो वैल्यू यहाँ पे स्कैन करना चाहते हो वो इन्वर्टेड कॉमा के अंदर आएगी। और दो है एक्स वन वाई वन तो यहाँ पे आपको दो बार परसेंट एफ़ परसेंट एफ़ लिखना होगा। फिर क्या करना होगा परसेंट ना एक्स वन वाई वन की वैल्यूज़ को देना होगा, उसको फिर आगे आ, उसके लिए प्रिंट करना होगा। नेक्स्ट क्या हो जाएगा print enter the value of h and x f अब एक्स एच जो उसका स्टेप साइज़ है उसको और यहाँ पे एच एफ़ को डालेंगे। अगेन यहाँ पे आपके पास में दो वैल्यूज़ दोनों फ्लोट में आएगी तो परसेंट एफ़ परसेंट एफ़ हो जाएगा एंड एच हो जाएगा और एंड एक्स एफ़ हो जाएगा। ठीक है? फिर उसके बाद में आप यहाँ पे x जो वेरिएबल है x और y उनको डिफाइन करेंगे तो x बेसिकली क्या हो जाएगा x1 y हो जाएगा y1 अब एक चीज़ यहाँ पे ध्यान रखना, यहाँ पे हर बार आपको टर्मिनेट करना बहुत ज़रूरी है सेमी कॉलम लगाना। अब कहाँ कहाँ लगाना मैं आपको बता देता हूँ। मेन फ़ंक्शन जो हम यहाँ यूज़ करते हैं वाइड मेन इसके आगे सेमी कॉलम नहीं लगाना होता है। बाकी हर एक के आगे आप देख सकते हैं जहाँ से ना, जहाँ जहाँ है, देखो C L R S C R के आगे भी लगेगा यहाँ पे, ठीक है। बाकी जहाँ जहाँ पे आपके पास में है, ये इन सबका क्या करना है, आपको जो है वो यहाँ पे यूज़ करना है।
यहाँ पे टर्मिनेट करना है, ठीक है? अब यहाँ पे ये कह रहा है प्रिंट एफ़ अब प्रिंट एफ़ क्या करना है? Print f the value i का वैल्यू प्रिंट करना है एक्स का वैल्यू इन सब का वैल्यू प्रिंट करना है। आई जो होगा वो इंटीजर टाइप होगा, क्योंकि आई क्या है? आई इटरेशन है फ़र्स्ट इटरेशन सेकंड इटरेशन ऐसा तो नहीं होगा वन पॉइंट सेकंड इटरेशन ऐसा ऐसा तो नहीं हो सकता। तो first iteration second iteration third iteration फिर उसके बाद में एक्स क्या है? फ्लोट है, इसलिए ये फ्लोट आ जाएगा। फिर यहाँ पे वाई क्या है? अगेन फ्लोट है, ये आ जाएगा। अच्छा एक यहाँ पे मैंने n slash n back slash n करके लिखा है, इसका मतलब होगा वो नीचे वाली लाइन में देगा। यानी कि यहाँ पे आपके पास में आई का वैल्यू आएगा, उसके जस्ट नीचे वाली वैल्यू में यहाँ पे एक्स का वैल्यू आएगा, यहाँ पे वाई का वैल्यू, ये आपका आउटपुट दिखेगा। नहीं तो क्या होगा, i is equal to one, x is equal to यहाँ पर, ये यहाँ पर। अगर आप इस स्लैश बैक स्लैश एन का यूज़ नहीं करोगे ना, एक ही लाइन में आपको मिल जाएगा, अदरवाइज़ क्या होगा, आगे नीचे नीचे होता जाएगा। अब हम कंपाइल करके इसको देखेंगे, ठीक है। फिर आता है यहाँ पे वाइल, वाइल क्या कह रहा है, एक्स अगर एक्स एफ़ से छोटा आ जाता है, ठीक है, ये इस कंडीशन को, ये कंडीशन हम यहाँ पे दे रहे हैं। टॉलरेंस बेसिकली क्या होना चाहिए, ऑलवेज एक्स, यानी कि एक्स एफ़ का वैल्यू एक्स और फ़ंक्शन का वैल्यू एक्स से बड़ा होना चाहिए। फिर यहाँ पे आता है ये फॉर्मूला होता है, मैंने आपको बताया था y is equals to y n plus ये होता है h f of x and y। तो हमेशा ना इसके बीच में मल्टीप्लीकेशन लगाना ज़रूरी होता है। तो क्या होता है, y plus h f of x and y। X यहाँ पे क्या है, बेसिकली मैंने आपको बताया था x जो है वो हर बार h में ऐड होके चलेगा आगे हर एक इटरेशन के लिए। तो i is equals to इसके लिए क्या हो जाएगा, x का value x, x plus h हो जाएगा। फिर अगेन आपको क्या प्रिंट करना है, प्रिंट ये लास्ट जो प्रिंट करना है वो ये करना है, i का वैल्यू इंटीजर टाइप में इसलिए परसेंट डी लिखा है, x का वैल्यू फ्लोट टाइप में होगा, rn का वैल्यू भी फ्लोट टाइप में होगा। गेट सी का मतलब होता है उस स्क्रीन को होल्ड करके रखना ताकि हम हमारा आउटपुट एंटर कर सके। तो this is totally like complete program of the Euler's function, Euler's method. Euler's method हम कैसे सॉल्व करते हैं, जब आप इसको एंटर करोगे तो ये कुछ इस टाइप का आपको देखेगा, ठीक है। ये आप यहाँ से देख सकते हैं। यहाँ पे है ना एक चीज ध्यान रखना, यहाँ पे मैंने कोनियो डॉट एच का यूज नहीं किया क्योंकि मैंने एक प्रोग्राम दूसरे सॉफ्टवेयर में किया था। Generally turbo C plus plus या फिर टर्बो वाले जो इन जनरल जिसका हम एग्जाम देते हैं जिसमें हमारा जो प्रैक्टिकल होता है उसके लिए बेसिकली टर्बो वाले का यूज किया जाता है। वहां पर आपको है ना ये भी लिखना पड़ेगा, basically hash include, hash include ये हो जाएगा यहाँ पे conio, C O N I I C O N I O dot H, ये भी आपको वहां लिखना पड़ेगा, ठीक है। तो बेसिकली ये इसका मेन प्रोग्राम। अब हम इसको प्रोग्राम रन करके देखते हैं कैसा दिखेगा और हम उसमें वैल्यू आउटपुट करेंगे। अब है ना क्या हो जाएगा, एक्स जीरो का वैल्यू क्या हो जाएगा, यहाँ पे जीरो हो जाएगा, ये हो जाएगा वन, तो जीरो वन यहाँ पुट करेंगे, फिर आगे हो जाएगा जीरो पॉइंट वन एंड यहाँ पे आ जाएगा वन पॉइंट फाइव। ओके, ये प्रोग्राम हम वहां रन करके देख लेते हैं। ओके, तो ये कोड यहाँ पे लिखे हैं, आप देख सकते हैं सारा कुछ यहाँ लिखा है। एक्चुअली मैं जो है यहाँ पे सी कंपाइलर ऑनलाइन यूज कर रहा हूँ, तो आपको जब आप, आप टर्बो सी में यूज करेंगे तो उस टाइम पे क्या करना पड़ेगा, आपको दो चेंज करना पड़ेगा। एक तो क्या करना पड़ेगा आपको यहाँ पे हैज इंक्लूड।
C O N I O dot H लिखना पड़ेगा, ठीक है? एक ये लिखना पड़ेगा एंड दूसरा आपको क्या करना पड़ेगा, जो भी प्रिंट एफ़ फ़ंक्शन है ना, यहाँ पे फ्लोट के बाद में यहाँ पे आपको C L R S C R ये लिखना होगा। और उसके बाद में एक और चेंज जो है वो आपको करना होगा सबसे यहाँ पे लास्ट में, जहाँ पे प्रिंट एफ़ लिखा है आपने ब्रैकेट लगाया यहाँ पे, इस ब्रैकेट के बाद में आप क्या लिखेंगे यहाँ पे गेट सी एच लिखेंगे और इसको कर देंगे टर्मिनेट। तो इतना करना पड़ेगा आपको। अभी मैं दूसरे सॉफ्टवेयर में यूज़ कर रहा हूँ। अब बेसिकली इनका यूज़ क्या होता है? इनका यूज़ उसी के अंदर होता है। गेट सी का मतलब स्क्रीन को होल्ड करने के लिए, ये ऑटोमेटिक स्क्रीन को होल्ड कर लेगा, इसलिए मैं यहाँ से इसको हटा देता हूँ। और यहाँ पे C L R S C R screen को क्लीन करने के लिए होता है, ये मैं यहाँ पे ऑटोमेटिक कर लेगा, इसलिए हटा देता हूँ। और एक कोनियो जो होता है वो basically C L R S C R हटा दिया हमने, तो ये इसका भी यूज़ नहीं होगा, इसलिए यहाँ पे हम इसको भी हटा देंगे। अब जो आपको आउटपुट मिलेगा उसके अंदर क्या करना है, कंट्रोल एफ़ नाइन करना है पहले, तो वहाँ पे लिखा आएगा कंपाइल करना, कंट्रोल एफ़ नाइन करना है। उसके बाद में आप सॉरी पहले ऑल्ट एफ़ नाइन करना है, सॉरी ऑल्ट एफ़ नाइन करना है, जिससे कंपाइल हो जाएगा, एरर आया तो आप हटा सकते हैं। और फिर करना है आप आपको कंट्रोल एफ़ नाइन, जिससे कि आपका प्रोग्राम रन हो जाएगा। और जब प्रोग्राम इसका रन होगा तो कैसा दिखाई देगा, आपके सामने ऐसा आएगा, enter the value of X one and Y one. अब हमारा जो Differential equation था, अगर मैं उसकी बात करता हूं तो यहाँ पे ये Differential equation था, और इस Differential equation में आपके पास में x का वैल्यू कितना था, x1 का वैल्यू जीरो है। तो यहाँ पे हम क्या कर देंगे, x1 के वैल्यू को जीरो पुट कर देंगे, ठीक है। एक सेकंड, यहाँ पे x1 का जो वैल्यू आएगा वो क्या आ जाएगा, जीरो हो जाएगा, ठीक है। X1 का वैल्यू क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, y1 का वैल्यू वन हो जाएगा। इसके बाद में आप दबाएँगे यहाँ पे एंटर। अब पूछ रहा है आपसे h का वैल्यू, h का वैल्यू क्या हो जाएगा, जीरो पॉइंट फाइव हो जाएगा। फिर आ जाएगा xf का वैल्यू, वो हो जाएगा वन पॉइंट फाइव हो जाएगा। इसके बाद में एंटर जो ही प्रेस करेंगे आपके सामने इटरेशंस आ जाएँगे। अब आप देख रहे हैं यहाँ पे सबसे पहला क्या लिखा, इटरेशन, ये हो जाएगा यहाँ पे फर्स्ट इटरेशन, यहाँ पे वन लिखा आ रहा है, फर्स्ट इटरेशन में जीरो वन आ रहा है, फिर सेकंड इटरेशन में जीरो पॉइंट वन वन आ रहा है, वन पॉइंट, और ये सारे क्या आ जाएँगे, इसके इटरेशन आ जाएँगे। ऐसे करके आई थिंक यहाँ पे फोर इटरेशन आपको यहाँ पे मिल रहा है, ठीक है। तो ये आप क्या कर सकते हैं, ऐसा आप इसको आउटपुट को यहाँ पे देख सकते हैं, और ये इसका मेन जो है वो सी से यहाँ से इसका प्रोग्राम यहाँ पे रन किया गया। So this is the Euler function, Euler basically Euler method में हमने x इंटू वाई को यहाँ पे सॉल्व किया। अब अगर मैं यहाँ पे अगर मैं लिखना चाहता हूँ x square plus y square को, तो मैं क्या करूँगा, यहाँ पे लिखूँगा x और सबसे पहले लिखूँगा पी ओ डब्ल्यू पावर लिखेंगे, उसके बाद में यहाँ पे लिखेंगे x कॉमा, अगर क्यूब करना है तो x कॉमा थ्री लिखेंगे और ये हो जाएगा ब्रैकेट क्लोज। फिर अगेन क्या करना है, प्लस करना है, फिर लिखना आपको अगेन पावर और यहाँ पे क्या हो जाएगा वाई क्यूब करना है तो वाई क्यूब हो जाएगा। तो ये क्या आ जाएगा, एक्स क्यूब वाई क्यूब के लिए हो जाएगा। और अगेन क्या करना है, इसको आपको रन करना है, ठीक है, ये वापस रन हो जाएगा। अब इसका जो वैल्यू आएगा, जैसे वन पुट किया मैंने यहाँ पे, सॉरी जीरो, एक्स का वैल्यू जीरो, वाई वन का वैल्यू वन, फिर यहाँ पे हम एच का वैल्यू दे देंगे इसको जीरो पॉइंट फाइव और सॉरी जीरो पॉइंट फाइव और एक्स एफ का वैल्यू आ जाएगा वन पॉइंट फाइव। तो ये करते ये एक्स क्यूब प्लस वाई क्यूब के लिए वैल्यू दे रहा है आपको। ये सारे जो इटरेशंस आ रहे हैं that is for x cube plus y cube तो ये आपको इतने इटरेशन इसके लिए मिल गए। ऐसा आप यहाँ पे परफॉर्म कर सकते हैं Euler's मेथड से ऑर्डिनरी Differential equation को सॉल्व करना। ना वो बात करते हैं Runga kutta सेकंड ऑर्डर के लिए। तो Runga kutta सेकंड ऑर्डर के लिए क्या करना है आपको? अब उसके लिए भी सेम इसी टाइप का हो जाएगा। प्रोग्राम सेम है, बस आपको मैं बता देता हूँ डिफरेंस कहाँ पे है। Runga kutta सेकंड ऑर्डर जो होता है उसमें भी हम इसी Differential equation को सॉल्व करेंगे with these same initial value problems. तो डिफरेंस कहाँ पे आ रहा है मैं आपको बता देता हूँ। एक तो डिफरेंस यहाँ पे आएगा, आप यहाँ पे एक्स वन वाई वन जो एस और एस वन एस टू को यहाँ पे अगेन और यहाँ पे आप क्या करेंगे, इंट्रोड्यूस करेंगे। एस वन क्या हो जाएगा, देखो पहले तो आप यहाँ पे इसका फार्मूला देख लो Runga kutta के लिए। फार्मूला बेसिकली ये होता है, इसका main general in general formula होता है ये, ठीक है। क्या होता है, y y one plus h into d होता है। अब डी जो होता है ना वो क्या होता है, d one plus d two upon two. अब डी वन क्या होता है, डी टू क्या होता है, तो बेसिकली ये फंक्शंस एफ एक्स टू, फिर आप वहां क्या करते हो वाई वन जो है फंक्शन उसमें आप एच इंटू डी करते हो, एच यानी कि उसका स्टेप साइज। तो ये बेसिकली डी होता है। इन जनरल जो होता है इसका फार्मूला होता है ये, यानी कि d i plus one f of i ना, f of x i plus one और y i plus h d के साथ में मल्टीप्लाई। बेसिकली ये होता है f of x i plus one iteration and ये होता है वाई आई प्लस उसके बाद में क्या किया जाता है एच डी आई से मल्टीप्लाई करता है। तो डी आई का जो वैल्यू होता है वो ये होता है आपके पास में d I plus D I plus one upon two. अब इसको प्रोग्राम में कैसे लिखना, देखो प्रोग्राम में डिफरेंस कहाँ पे आएगा मैं थोड़ा सा बता देता हूँ आपको। एक तो एस वन एस टू को आप यहाँ पे नया इंट्रोड्यूस करोगे, उसके बाद में देखो सेम लाइन है, enter the value of x one y one, enter the value of h and S. अब इसके बाद में देखो एक्स वाई ये सेम रहेगा, यहाँ पे आपको क्या करना है, वही आई के लिए क्या आ जाएगा, परसेंट डी आ जाएगा, यहाँ पे एक्स वाई के लिए क्या आ जाएगा, यहाँ पे परसेंट एफ आ जाएगा क्योंकि ये फ्लोट में चल रहा है, ठीक है। एक्स के लिए इसके लिए इसके लिए यहाँ पे परसेंट एफ आ जाएगा। अगेन वही कंडीशन, एक्स जो है वो एक्स एफ से छोटा रहेगा। लेकिन आपको यहाँ पे ये चीज थोड़ा सा आपको देखना पड़ेगा, फार्मूला जब आप एंटर करेंगे तो फार्मूला सबसे पहला सबसे पहला फार्मूला एस वन, एस वन में क्या करेंगे आप function of x and y लेंगे, जिसको हमने यहाँ पे रिटर्न के अंदर जो है वो डिफाइन कर लिया, दिस इज फंक्शन, ठीक है। अब क्या करना है उसके बाद में यहाँ पे एस टू लिखना, उसके बाद एक्स को डिफाइन करेंगे, एक्स क्या है, एक्स हर बार क्या हो जाएगा, एक्स प्लस एच हो जाएगा हर इटरेशन के अंदर। फिर आ जाएगा यहाँ पे S two, S two basically क्या हो जाएगा, एस टू का मतलब हो जाएगा देखो एफ ऑफ एक्स और क्या हो जाएगा वाई प्लस जो आपने यहाँ पे जो एस वन डिफाइन किया वो उसके अंदर ऐड होना चाहिए, तो वो क्या हो जाएगा यहाँ पे एस वन के अंदर ऐड हो जाएगा, तो उसको हम यहाँ वापस लिख देंगे। फिर आप यहाँ पे डिफाइन करेंगे कि वाई क्या है, तो वाई जो है ना ये बेसिकली मेन फार्मूला होता है, वाई जो है ना वो क्या हो जाएगा, यानी कि जो आप, आप डी कहते हैं ना वो वाई हो जाएगा। तो वाई क्या हो जाएगा यहाँ पे, y is equals to y one plus h into यहाँ पे आप S one plus S two upon two ले रहे हो, यानी कि वो जो D one plus D two यानी कि D I plus D I plus one upon two कर रहे हैं वो यहाँ पे आ जाएगा। फिर ये क्या हो जाएगा इटरेशन आई प्लस वन, उस नेक्स्ट इटरेशन आपको यूज करना है। फिर प्रिंट एफ क्या करना है, डी ये इटरेशन के लिए हो जाएगा, ये एक्स के लिए हो जाएगा, ये वाई के लिए हो जाएगा, ये दोनों फ्लोट में चल रहे हैं, पॉइंट्स में वैल्यू मिलेगा आपको, आई एंड एक्स हो जाएगा। फिर अगेन गेट सी एस लिख के इसको कंपाइल करना है, ठीक है। कंपाइल करके आपको क्या करना है, इसका पूरा प्रोग्राम रन करना है। मैं आपको बता देता हूँ कैसे इसका प्रोग्राम रन करना है, ठीक है। यहाँ से हम कर लेते हैं इसको कॉपी एंड देन इसको रन, रन करते हैं, ओके।
नाउ हम बात करते हैं यहाँ पे देखो ये इंक्लूड लिख दिया मैथ लिख दिया। मैंने यहाँ पे कोनियो नहीं लिखा क्योंकि यहाँ पे मैंने C L R S C R का यूज़ नहीं किया, ठीक है। अब हम क्या करते हैं, पूरा मैंने जो जो आपको अभी मैंने बताया था वो पूरा मैंने यहाँ पे जो है उस प्रोग्राम को लिख दिया है। बेसिकली ये पूरा प्रोग्राम हो जाएगा। यहाँ पे एस एस वन ये हो गया, एस एस वन यहाँ पे एस टू, फिर वापस Y Y is equals to Y plus H into S one plus S two upon two हो जाएगा। अब हम करते हैं इसको run control N sorry alt nine से तो आपको करना है compile control F nine alt F nine से कंपाइल होगा कंट्रोल एफ नाइन से जो है वो प्रोग्राम रन हो जाएगा। फिर वहाँ लिखा होता है रन, उस पर आप क्लिक करके कर सकते हो। अब वही हम यहाँ पे क्या करेंगे, एक्स वन का वैल्यू हम उसी इक्वेशन को सॉल्व कर रहे हैं, ठीक है। एक्स वन का वैल्यू ज़ीरो लिखा, वाई वन का वैल्यू वन, स्पेस देना है, फिर एंटर प्रेस करना है। एंटर प्रेस करने से एच का वैल्यू पूछेगा, एच का वैल्यू जीरो पॉइंट फाइव हम यहाँ पे दे रहे हैं, that is zero point five and X X up का वैल्यू हो जाएगा zero point sorry one point five. इसको एंटर करते हैं, सेम वैल्यू आएगी हम, बट ये किससे आ रहा है, ये आ रहा है Runga kutta सेकंड ऑर्डर वाले प्रोग्रामिंग से। तो this is all about the Runge Kutta second order and fourth, यहाँ पे हमने Euler's के बारे में पूरा डिस्कस किया है। आई होप आपको पूरा टॉपिक जो है वो अच्छे से क्लियर हुआ होगा। ये हमने पूरा जो है प्रोग्राम यहाँ पे रन करके बताया आपको। So thanks for watching my video, keep watching MS Maths and इसी टाइप के फॉर मोर वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you, bye.